नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo education services private limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ softamo की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज का हमारा जो विषय है वो है Kazan federal medical university का एडमिशन प्रोसेस के बारे में। इस वीडियो के अंदर आपको हर एक टाइप की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी कि जो आपको यूजफुल रहेगी Kazan Federal Medical University में एडमिशन लेने के लिए, एवं कुछ डॉक्यूमेंट का कंपैरिजन भी आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा जो लास्ट ईयर का और इस साल का डिफरेंस है इसके अंदर। तो ये वीडियो को अंत तक ज़रूर से देखिए, मेरा रिक्वेस्ट है आप सबसे। और दोस्तों, मेरा आप सबसे दूसरा एक रिक्वेस्ट ये भी है कि अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो आप ये वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Kazan Federal Medical University के डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट के बारे में। तो Kazan Federal Medical University में अगर आपको एडमिशन लेना है तो टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट और आपका आधार कार्ड या फिर पासपोर्ट, इतने डॉक्यूमेंट प्रायोरिटी में रिक्वायर्ड रहेंगे रजिस्ट्रेशन के लिए। जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आपको एक यूजर एक, वहाँ से कौंसल लेटर का एक फॉर्म आएगा, जो कि यहाँ पे हम लोग स्क्रीन पे आपको दिखा रहे हैं। उस लेटर के ऊपर आपको आपका साइन, आपका नाम लिखना है, साइन करना है, डेट लिखना है और वो आपको रिटर्न करना है। जैसे ही वो वहाँ पर आप भेजेंगे उसको सबमिट किया जाएगा फ्रॉम the admin department. वो सबमिट होने के बाद आपको वहाँ से यूज़र आईडी पासवर्ड प्रोवाइड किया जाएगा, जो यूज़र आईडी पासवर्ड से आप वहाँ की एंट्रेंस एग्जाम के अंदर बैठ सकते हैं। तो एंट्रेंस एग्जाम में जब आप बैठेंगे तो आपको सबसे पहले जो स्क्रीन है वो जैसे लॉगिन करेंगे, लॉगिन का जो प्रोसेस है बहुत सिंपल है। ये लिंक जो हम लोग यहाँ पे आपको शेयर कर रहे हैं वो लिंक पे जाके आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे वहाँ पे आपको इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट करना है राइट कॉर्नर साइड से, जो हम लोग यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिखा रहे हैं। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सीधा वहाँ पे साइन इन ऑप्शन पे क्लिक करना है और वहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा जहाँ पे आपको यूजर आईडी पासवर्ड जो प्रोवाइड किया जाएगा वो आपको डालना है। जैसे ही आप यूजर आईडी पासवर्ड डालेंगे आपको एक स्क्रीन ओपन होगी। वहाँ पे जो नीचे आपको सेंट्रल में ऑनलाइन टेस्ट करके जो ऑप्शन है वो वहाँ तक हाईलाइट नहीं होगा जहाँ तक आपने कॉन्सेंट फॉर्म साइन करके नहीं भेजा होगा। अगर आपने कॉन्सेंट फॉर्म साइन करके भेजा हुआ है और अपलोड हो चुका है तो आपका वहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट जो है वो पोर्शन एक्टिव हो जाएगा। जैसे ही ऑनलाइन टेस्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको एक दूसरा पेज ओपन होगा। वहाँ पे आपको सब्जेक्ट जो भी एग्जाम देनी है, हर एक सब्जेक्ट की अलग अलग डेट में एग्जाम है, तो वहाँ पे क्लिक here करके आपको एक ऑप्शन आएगा बगल में, वहाँ पे जाके आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पश्चात सीधा आपको वहाँ पे एक पेज ओपन होगा जो होगा रशियन के अंदर। वहाँ पे नीचे तीन बॉक्स आपको क्लिक करने हैं। तीन बॉक्स क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको एक पेज ओपन हो जाएगा, वहाँ पे आपका सिंक्रोनाइज होगा आपका जो भी कंप्यूटर होगा। यहाँ पे एडवाइस रहेगी मोबाइल से एग्जाम देने को ट्राई मत कीजिएगा, लैपटॉप से या फिर डेस्कटॉप पीसी से देना है जहाँ पे आपका कैमरा अटैच हो। तो जैसे ही आप करेंगे सिंक्रोनाइज होगा आपका कंप्यूटर, जो भी होगा टेक्निकल आपका चेक किया जाएगा हर एक चीज़ वहाँ पे ऑटोमेटिकली। जैसे वो चेक हो जाएगा वहाँ पे नीचे ग्रीन कलर का एक बटन अपीयर हो जाएगा, वो ग्रीन कलर के बटन के ऊपर क्लिक करते ही आपका एक कैमरा ओपन हो जाएगा आपका। वहाँ पे आपका फोटो कैप्चर करना है आपको और वहाँ पे अपलोड करना है। जो रशियन लैंग्वेज में लिखा हुआ ग्रीन कलर का बटन है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपका टेस्ट शुरू हो जाएगा। तो ये है टेस्ट का प्रोसेस ऑनलाइन का। इसके बाद अगर एडमिशन लेटर के बारे में बात करेंगे तो अगर लास्ट ईयर का आप एडमिशन लेटर देखेंगे तो वहाँ पे सिर्फ 6 ईयर के कोर्स को मेंशन किया गया था, लेकिन इस साल का जो है उसके अंदर आपको दोनों ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इस साल से जो कज़ान फेडरल मेडिकल यूनिवर्सिटी 5 साल का कोर्स लॉन्च करने जा रही है, तो मार्केट में ज़्यादातर प्रमोशन किया जा रहा है कि आपको 5 साल के कोर्स में एडमिशन दिलवा दिया जाएगा, लेकिन वो गलत बात है। On the based of performance you will get the admission in the 5 year program, without that it's not possible. So ये चीज़ आपको खास ध्यान रखनी है। एंट्रेंस एग्जाम के अंदर अगर 240 प्लस मार्क्स आपका अचीव होगा तो आपको 5 इयर्स कोर्स प्रोवाइड किया जाएगा, 180 प्लस मार्क्स होगा तो आप क्वालिफाइड काउंट हो गए as a 6 year programme. तो इसी बेस पे आपको वहाँ पे एडमिशन मिलना है। दोनों कोर्स की फीस के अंदर या दोनों कोर्स के सिलेबस के अंदर एक रुपये का भी डिफरेंस नहीं है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। दूसरी बात, एडमिशन ले, लेने के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम लिया जाता है उसका कोई भी फीस आपको पे नहीं करने की ज़रूरत है, वो फ्री ऑफ चार्ज है। तो कोई भी आपसे अगर पैसा मांग रहा है तो वो गलत बात। इसके बाद जैसे आपका एंट्रेंस एग्जाम कंप्लीट हो गया, आपका रिजल्ट आ गया, ओके, ट्वेल्थ का रिजल्ट ऑलरेडी कई लोगों का आ चुका है, कई लोगों का पेंडिंग है। और थर्ड जो नीट का रिजल्ट आएगा उसके बाद जैसे ही आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर देंगे उसके बाद आपको वहां से एक एग्रीमेंट भेजा जाएगा। वो एग्रीमेंट जैसे आएगा वो एग्रीमेंट के अंदर मेंशन होगा कि आपको 5 साल का कोर्स मिल रहा है कि 6 साल का कोर्स मिल रहा है। तो उससे पहले आपको कोई भी कमिट कर रहा है तो वो गलत कमिटमेंट कर रहा है। दूसरी चीज़ आपको खास ध्यान रखनी है कि कज़ान फेडरल मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर आप डायरेक्टली भी यूनिवर्सिटी के अकाउंट में फीस डिपॉजिट कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है, otherwise it's a very good option. अगर आप mbbs abroad की बात करेंगे तो इसके जैसा ऑप्शन आपको मिलना मुश्किल है। तो जिन लोगों ने अगर 23 तारीख का एग्ज़ाम मिस किया हुआ है तो उनको मेरा एडवाइस है कि 4 तारीख को जो रिजर्व है उस दिन एग्ज़ाम ज़रूर से दे दे। और 27 तारीख को केमिस्ट्री का एग्ज़ाम होना है, 30 तारीख को जो है वो इंग्लिश का एग्ज़ाम होना है। ये फर्स्ट वेव है, उसके बाद सेकंड वेव भी होगा।
लेकिन डिपेंड ऑन द सीट्स. तो जितना जल्दी आप एडमिशन का प्रोसेस करवाएंगे उतना आपके लिए बेटर है। अगर इंडिया के अंदर एडमिशन नहीं मिल रहा है आपको नीट के एग्जाम रिजल्ट के बाद, तो उस टाइम पे आपको ये ऑप्शन एक अवेलेबल रह जाएगा आपके लिए, जो अच्छा ऑप्शन है। तो आई थिंक दोस्तों आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर से मेरा रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब ज़रूर से कर ले, और वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करना ना भूले और शेयर ज़रूर से करें अपने दोस्तों के साथ, यानी कि वो भी इंफॉर्मेशन ले पाए। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर।